एट द जब ये जो प्रॉब्लम है इसके अंदर ये जो सारी ऑब्जर्वेशंस थी 833 की ऑब्जर्वेशंस की बात हो रही थी, तो ये 10 दिन के अंदर लेट्स से उसने कंप्लीट कर दी। 10 दिन का मतलब है 2 वीक्स, अगर 5 डेज अ वीक काम कर रहे हैं मंडे टू फ्राइडे, तो उसके अंदर उसने ये सारी ऑब्जर्वेशंस 833 ऑब्जर्वेशन जो कंसल्टेंट है उसने अपनी कंप्लीट कर ली। तो उसके बाद he came up with the following observations के जो एक्टिविटीज़ उसने वर्कर की जो टोटल टाइम था उसको 5 एक्टिविटीज़ के अंदर डिवाइड किया। उसने कहा कि ऑन फोन और meeting with a welfare client, ये एक एक्टिविटी है, उसको एक कैटेगरी में उसने डाल दिया। आइडल है, कुछ नहीं कर रहा हुआ, बैठा हुआ है, तो उसको एक और कैटेगरी में डाल दिया। पर्सनल टाइम के ऊपर है, यानी कि वो लेट्स से वॉशरूम गया हुआ है या पानी पीने के लिए उठा है, फाउंटेन के पास है, पानी पी रहा है, तो उसको उसने एक कैटेगरी उसके अंदर डाल दिया। और चौथी category he is discussing with supervisor, that is the fourth category. और fifth is filing, meeting and computer data entry, ये उसकी फिफ्थ कैटेगरी आ गई। तो उसके अंदर अगर उसका देखा जाए तो उस देखा गया है कि ये जो फ़ोन के ऊपर है या वेलफेयर क्लाइंट के साथ मीटिंग कर रहा है, तो 485 टाइम्स ऑब्जर्व किया गया आउट ऑफ 803 ऑब्जर्वेशंस। कुछ नहीं कर रहा, 126 टाइम्स ऑब्जर्व किया गया out of 833 observations. Personal time 62 observations हैं। Discussions with supervisor 23 observations and filing filing computer data entry और ये जो चीज़ें हैं ये 137 ऑब्जर्वेशंस थी। अब statistically this is it will give an accurate result. For example हमने कहा कि जी प्लस माइनस थ्री परसेंट एक्यूरेसी हो, तो जब हमने ये 62 लेट्स से पर्सनल टाइम का देखा है तो आउट ऑफ 833 62 टाइम्स उसकी अगर हम परसेंटेज कैलकुलेट कर लें तो इतना परसेंट वर्कर जो है वो पर्सनल टाइम में इन्वॉल्व होता है। That is an accurate observation, ये स्टैटिस्टिकली बिल्कुल एक्यूरेट है। तो इस इसी बेसिस के ऊपर फिर हम बाकी डिटरमिन करते हैं। इसी तरह फाइलिंग वगैरह कर रहा है, 137 टाइम्स देखा है, उसको अगर हम 833 से डिवाइड कर लें तो हमारे पास आ जाएगा कि इतने परसेंट ऑफ द टाइम वो फाइलिंग कर रहा होता है, अपने 8 घंटे के काम में इतना परसेंट उसका फाइलिंग वगैरह के अंदर निकल जाता है। तो इसको अगर हम देखें तो इस बेसिस के ऊपर एनालिसिस ये कहता है कि आइडल टाइम जो है, जिसको वो आइडल कंसिडर किया जाता है, दैट इज़ 126 जो कि आइडल के कैटेगरी में था, एंड 62 जो कि पर्सनल की कैटेगरी में था। तो ये वर्क रिलेटेड नहीं है, बाकी सारे वर्क रिलेटेड हैं। तो ये देखना हमने कि ये जो 126 प्लस 62 है, क्या ये ट्वेंटी फाइव परसेंट बनता है 833 ऑब्जर्वेशंस का? अगर तो 25 परसेंट बनता है तो दैट मीन्स कि वो जो हमारा मैनेजर है वो ठीक है, 25 परसेंट है तो उसके जो जॉब के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, कस्टमर सर्विस जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक होना चाहिए। लेकिन अगर हम इसको देखें तो 188 divided by 833 is equal to 22.6 percent. That means कि वर्कर के पास ही, वर्कर जो है वो ओवर बिजी है, ज़्यादा काम कर रहा है, तो इस वजह से हो सकता है कि वो जो सर्विस प्रोवाइड करनी है क्लाइंट को वो अच्छे तरीके से नहीं कर रहा, वो क्लाइंट को बैठ इंतज़ार करना पड़ जाता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा काम में बिजी है। सेवेंटी फाइव परसेंट तक होता तो और बात थी, लेकिन ये सेवेंटी एट के करीब बन रहा है तो उतना ये बिजी है। तो इसके अंदर फिर की जो सजेशन है कंसल्टेंट की, वो फिर ये होगी कि जी काम ये बहुत ज़्यादा है इनके ऊपर लोड, तो इस लोड को कम किया जाए और उसके अंदर हो सकता है कि एक आध और हायर किया जाए सो दैट ये जो वर्कर के ऊपर लोड पड़ रहा है वो कम हो, ता, ताकि जो सर्विस क्वालिटी है वो आ, उस पर इफेक्ट, नेगेटिव इफेक्ट ना पड़े। तो इस वजह से आ, वो एक और हायर हो जाएगा या कुछ और तरीके से उसके अंदर उनको थोड़ा सा रिलीफ दिया जाए।